नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, जहां हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी और लाइफस्टाइल की। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं tutorial on this makeup look. बहुत ही अच्छा मेकअप लुक है, ग्लैमरस मेकअप लुक है। आशा करती हूं कि आपको ये मेकअप लुक अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अब हम वीडियो शुरू करते हैं। So let's get started.
सबसे पहले हम लिप्स को मॉइस्चराइज़ करेंगे, तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ यूएस का honey apple lip balm. Face और नेक को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ सेटाफिल का मॉइस्चराइज़र। प्रोडक्ट को मैं रिंग फिंगर की मदद से अपने फेस और नेक पर अप्लाई कर रही हूँ और अब मसाज कर रही हूँ। आज हम इस्तेमाल करेंगे वेट एन वाइल्ड का फेस प्राइमर। ये मैट प्राइमर है और प्रोडक्ट को मैं अपने टी जोन पर अप्लाई कर रही हूँ। मेरी स्किन जो है वो नॉर्मल टू ड्राई है, पर मेरी टी जोन पर पोर्स हैं, तो इसलिए मैं इस प्राइमर का इस्तेमाल कर रही हूँ। और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप मैटिफाइंग प्राइमर का इस्तेमाल कर सकते हैं। लैक्मे का nine to five prime plus matte foundation in the shade warm beige इस्तेमाल कर रही हूँ और रिंग फिंगर की मदद से मैं प्रोडक्ट को अपनी फेस और नेक पर अप्लाई कर रही हूँ। फाउंडेशन को ब्लेंड करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ अमेज़ोन का ब्रश। इस ब्रश को मैंने रिसेंटली रिव्यू किया था। ये ब्रश एक टेन पीस ब्रश सेट का हिस्सा है। अगर आपको जानना है कि ये ब्रश एक्चुअली कैसा है तो आप उस वीडियो को प्लीज़ चेक करें, वो वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है। अब मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मैक का कलर करेक्टर। तो ये है ऑरेंज कलर करेक्टर। इसे मैं अपनी अंडर आइज़ और आईलिड्स पर अप्लाई कर रही हूँ और अब मैं प्रोडक्ट को रिंग फिंगर की मदद से ब्लेंड कर रही हूँ। रिंग फिंगर का इस्तेमाल करने से कम प्रेशर पड़ता है। लॉरियल का infallible concealer in the shade 328 biscuit इस्तेमाल कर रही हूँ और अब हमने जहाँ कलर करेक्टर अप्लाई किया था उसके ऊपर इस कंसीलर को अप्लाई करेंगे। कंसीलर को ब्लेंड कर रही हूँ मैं अमेज़ोन के आई शेडो ब्रश की मदद से। ये ब्रश उसी टेन पीस ब्रश सेट का हिस्सा है जिसका हिस्सा वो फाउंडेशन ब्रश था। अब हम प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड करेंगे और सर्कुलर मोशंस में मैं ब्रश को चला रही हूँ। ध्यान रखें कि आप ब्रश को घिसे नहीं, वरना प्रोडक्ट जो है वो आपके पिगमेंटेड एरिया को कवरेज नहीं देगा। ये ब्रश मैंने शीन से परचेज़ किया था। ये भी एक ब्रश सेट का हिस्सा है। अब मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मॉर्फे का बनाना पाउडर और उस पाउडर की मदद से मैं सेट करूँगी अपनी अंडर आइज़ और आईलिड्स पर लगे हुए कंसीलर को। मेरी स्किन नॉर्मल टू ड्राई टाइप की है और मुझे ज़्यादा पाउडर का इस्तेमाल करना पसंद नहीं है, इसलिए मैं बहुत ही केयरफुल रहती हूँ जब मैं पाउडर का इस्तेमाल करती हूँ। पाउडर को मैं अपने नेक पर लगे फाउंडेशन को सेट करने के लिए भी इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम आईब्रोज़ को डिफाइन करेंगे, तो ये है वेट एंड वाइल्ड का brunettes do it better eyebrow pencil. काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये, मेरी आईब्रो हेयर को सूट करता है।
कॉन्टोर एरिया के नीचे वाले एरिया को मैं क्लीन कर रही हूँ। अब हम इस्तेमाल करेंगे शी ग्लैम का ब्रीज पैलेट। इसे मैंने अपने शी ग्लैम हॉल में आप लोगों को दिखाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लीज़ उस वीडियो को जाकर ज़रूर से देखें। अब हम अप्लाई कर रहे हैं आई शेडो को मॉर्फे के आई शेडो ब्रश की मदद से। रोज़ी टॉप पिंक आई शेडो को हमने क्रीज पर अप्लाई किया है और अपनी क्रीज को डेफिनेशन दे रहे हैं। अब हम इस शेड को पिक करेंगे अमेज़ोन के आई शेडो ब्रश की मदद से और अपनी क्रीज को और भी ज़्यादा डीपन करेंगे। एक्सेस को टैप ऑफ करते हुए हम आई शेडो को अप्लाई कर रहे हैं अपनी क्रीज पर और हल्का सा आई शेडो मैं वी पर भी, अपनी आउटर वी पर भी अप्लाई कर रही हूँ। ऐसा करने से हमारी I look को डेप्थ मिलेगा, डेफिनेशन मिलेगी। अब हम इस्तेमाल करेंगे निक्स का ग्लिटर प्राइमर। ये है मॉर्फे का फ्लैट आई शेडो ब्रश और अब मैं ग्लिटर प्राइमर को अपनी आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ। हम ग्लिटर प्राइमर का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं ताकि जब हम शिमरी, मेटालिक या ग्लिटरी शेड को अप्लाई करें तो ऐसे आई शेडोज़ हमारी आईलिड पर अच्छे से बैठें और कम से कम फॉल आउट हो और आई शेडोज़ अच्छे से उभर कर भी दिखें। फ़िलहाल मैं इस लाइलैक पर्पल शिमरी शेड को अप्लाई कर रही हूँ अपनी inner half of the eyelid पर। मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मॉर्फे का फ्लैट आई शेडो ब्रश, जिसकी मदद से हमने ग्लिटर प्राइमर को भी अप्लाई किया था। निक्स का ग्लिटर प्राइमर अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, कोई और ग्लिटर प्राइमर इस्तेमाल कर लें। अब मैं अप्लाई करूँगी इस शेड को। ये शैम्पेनी ग्लिटरी शेड है और मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मॉर्फे का पेंसिल ब्रश। मुझे बहुत ही कम एरिया में अप्लाई करना था इस शैम्पेनी ग्लिटरी आई शेडो को, इसलिए मैंने पेंसिल ब्रश का चयन किया और इस ब्रश की मदद से मैं वाकई अच्छे से प्रोडक्ट को प्लेस कर पाई मेरी आईलिड पर। Lilac purple shimmery eye shadow को मैंने फिर से पिक किया है और इंटेंसिफाई कर रही हूँ। ग्लिटरी शिमरी शेड्स को आप क्रीज से हमेशा नीचे ही रखा करें ताकि आपको नीट आई लुक मिले। अब मैंने अमेज़ोन का आई शेडो ब्रश लिया है, ये क्लीन ब्रश है, इससे मैं हार्श एजेस को सॉफ्टन करूँगी। ऐसा करने से काफ़ी डिफ्यूज़ लगेंगे हमारे आई शेडोज़ जो भी हमने क्रीज पे अप्लाई किए थे। सेम स्टेप्स को फॉलो करके हम अपनी दूसरी आई के क्रीज पर भी आई शेडो को अप्लाई करेंगे। सेम शेड्स जो हमने अपनी क्रीज पर अप्लाई किए थे, यानी पहले रोज़ी टॉप शेड और उसके बाद पीचिश ब्राउन शेड, वो दोनों आई शेडोज़ को अप्लाई करके हम अपनी क्रीज को डिफाइन कर रहे थे। अब हम अप्लाई करेंगे निक्स के ग्लिटर प्राइमर को और मैं इस्तेमाल कर रही हूँ वही मेरा फेवरेट मॉर्फे का फ्लैट आई शेडो ब्रश।
कितना प्रिटी है ना ये शेड, ये मुझे यूनिकॉर्न वाइब्स देता है समहाउ। फ़िलहाल मैं इस शेड को अप्लाई कर रही हूँ अपनी inner half of the eyelid पर। धीरे धीरे करके मैं इस आई शेडो को पैक कर रही हूँ और ब्लेंड भी कर रही हूँ। और आप चाहें तो आप अपनी रिंग फिंगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आई शेडो को अप्लाई करने के लिए। फिर से मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मॉर्फे का पेंसिल ब्रश और उस शैम्पेनी पर्ली शेड को अप्लाई कर रही हूँ अपनी outer half of the eyelid पर। पर ध्यान रखेंगे कि हमने अपनी आउटर वी पर भी मैट आई शेडो को अप्लाई किया था, तो इस आई शेडो को उस मैट आई शेडो के ऊपर नहीं ले जाना है, दोनों को अलग अलग ही रखना है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ वही लाइलैक पिंक शेड। हार्श एजेस को सॉफ्टन करेंगे हम अमेज़ोन के क्लीन ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से। कितनी आसानी से हमारा आई लुक रेडी हो गया है। अब हम आईलाइनर को अप्लाई करेंगे। अब हम अप्लाई कर रहे हैं निक्स के एपिक इंक आईलाइनर को और बेसिक विंग लाइनर को ड्रॉ कर रही हूँ मैं, क्योंकि हमारा आई लुक जो है वो आज काफ़ी सॉफ्ट होने वाला है, तो मैंने ज़्यादा ड्रामेटिक विंग ड्रॉ करना सही नहीं समझा। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप ड्रामेटिक विंग ड्रॉ कर सकते हैं। आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं नायका का I am black काजल। काफ़ी पिगमेंटेड काजल है ये और मैं इस काजल को अपनी outer half of the water line पर अप्लाई कर रही हूँ। Upper half of the lash line को भी मैंने टाइट लाइन किया है इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करके। लैशेस को कर्ल करने का समय आ गया है तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ वी ओ वी का लैश कर्लर और अपने लैशेस को कर्ल कर रही हूँ। आज मैं अपना फेवरेट मस्कारा तो नहीं, ठीक ठाक मस्कारा इस्तेमाल करने वाली हूँ। ये है मेबलिन का कोलोसल मस्कारा। ज़्यादा वाव नहीं लगा, ठीक है, इट्स नॉट बैड. फ़िलहाल मैं अपने लैशेस को अच्छे से कोट कर रही हूँ। मुझे बहुत बार इस मस्कारे को अप्लाई करना पड़ा था, इतनी आसानी से मेरी लैशेस को इसने ना लेंथ दिया ना वॉल्यूम, मशक्क़त करनी पड़ी मुझे लिटरली। या द स्ट्रगल वाज रियल। अब हम पिक करेंगे इस शेड को और ये है अमेज़ोन का पेंसिल ब्रश। इस आई शेडो को हम अप्लाई कर रहे हैं अपने लोअर लैश लाइन पर। Only outer half of the lash line पर हम अप्लाई करेंगे इस आई शेडो को। यह है मेकअप रेवोल्यूशन का face palette in the variant flush. इस पैलेट से हम इस कॉन्टोर पाउडर को पिक करेंगे। ये ब्रश जो है ये अमेज़ोन का कॉन्टोर ब्रश है और मैं अपनी हॉलोज ऑफ द चीक्स पर कॉन्टोर पाउडर को प्लेस कर रही हूँ, ब्लेंड कर रही हूँ। कॉन्टोर पाउडर को मैंने जॉ लाइन पर भी अप्लाई किया है और जॉ लाइन को डिफाइन कर रही हूँ। सेम पैलेट से मैंने लिया है ब्लश को और ये है ब्रश जो मैंने शीन से परचेज़ किया था और आपको हॉल वीडियो में भी दिखाया था। ब्लश को मैं हल्के हाथों से इस्तेमाल कर रही हूँ, काफ़ी पिगमेंटेड है ये ब्लश। मैं एक्सेस को टैप ऑफ कर रही हूँ, फिर भी देखिए कितना ज़्यादा ब्लश मेरी चीक्स पर दिख रहा है। कुछ ज़्यादा ही ब्लश लगा लिया था मैंने तो उसे मैं टोन डाउन कर रही हूँ उसी ब्रश से जिससे हमने फाउंडेशन को अप्लाई किया था। ऐसा करने से हमारा ब्लश जो है वो टोन डाउन दिखेगा। अब मैं अप्लाई करूँगी मैक का fix plus setting spray in the variant compassion. अगर आपने मेरी मैक हॉल वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा।
यह है मेबलिन का master chrome highlighter in the shade molten gold. ये मेरा होली ग्रेल प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा हाइलाइटर है। हाइलाइटर को मैं अपनी high points of the face पर अप्लाई कर रही हूँ और ये जो ब्रश है ये है बी एच कॉस्मेटिक्स का हाइलाइटर ब्रश। इस हाइलाइटर को मैं इसलिए पसंद करती हूँ कि कोई भी सटल लुक हो या फिर ग्लैमरस लुक हो, आप इस हाइलाइटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस हाइलाइटर में कोई भी चंकी ग्लिटर नहीं है, बहुत ही फाइनली मिल्ड है, बहुत ही डिफरेंट फॉर्मूला है when we compare it to with other highlighters. ये बिल्कुल भी पाउडरी नहीं है, काफ़ी अच्छा दिखता है स्किन पर। निक्स की suede lipstick in the shade Cannes apply कर रही हूँ मैं, अपनी नेचुरल लिप लाइंस को फॉलो कर रही हूँ और लिप लाइनर को अप्लाई कर रही हूँ। एटलीस्ट इंडिया में तो ये लिपस्टिक काफ़ी हाइप्ड है। ये है निकाके की liquid lipstick in the shade Turkish rose. बहुत ही प्यारा शेड है, I must say मुझे भी ये शेड बहुत अच्छा लगा, जैसे सबको अच्छा लगता है। और ये शेड म्यूटेड मोवी पिंक शेड है, तो इस आई लुक के साथ ये लिपस्टिक जचेगी। अब हम अप्लाई करेंगे लिप ग्लॉस, तो ये है मैक का lip gloss in the shade avalanche of kisses. Somehow ये लिप ग्लॉस स्टिकी नहीं है और मुझे काफ़ी अच्छा लगा फॉर्मुलेशन। ये है अपना कंप्लीट मेकअप लुक। अच्छा लग रहा है ना आपको ये मेकअप लुक? मुझे काफ़ी अच्छा लगा, सॉफ्ट है और आइज़ कितनी ज़्यादा सटल लग रही हैं या ग्लैमरस दिख रही हैं। लिपस्टिक जो हमने अप्लाई की है वो हमारी आई लुक को कॉम्प्लीमेंट कर रही है। आप इस होल मेकअप लुक को डेफिनेटली क्रिएट कर सकते हैं, काफ़ी वेरेबल मेकअप लुक है ये। ये है close up of the whole makeup look. मैं यूजुअली सॉफ्ट आई लुक्स ज़्यादा क्रिएट नहीं करती हूँ, पर समहाउ धीरे धीरे मुझ में भी चेंजेस आ रहे हैं। मैं हर तरीके के आई लुक्स को क्रिएट करना पसंद कर रही हूँ and I absolutely love this look. Palette जो है मैं इसे और ट्राई करना चाहूँगी, तब आपके साथ अपना ऑनेस्ट ओपिनियन शेयर करूँगी।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपको इस वीडियो को लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, शायद उनके लिए ये वीडियो किसी तरह से हेल्पफुल हो। आप अपना ध्यान रखें, मैं आपसे मिलती हूँ मेरी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.